Hello Friends, Welcome to our channel Trending Pradesh, जहाँ आपको जार्खन के Government Jobs Related Information और उसकी तैयारी के लिए Study Materials प्रुभाइड कराये जाते हैं। आज का टॉपिक है जार्खन World Trade Center, इसका construction कब से शुरू किया जाना है, estimated खर्च कितना है और Government इसके लिए क्या-क्या initiatives ले रही है और इसे achieve कैसे किया जाना है यह सारे points को हम लोग इस वीडियो लेक्चर में discuss करने वाले हैं। और एक important announcement कि आज से कोई जितने भी special topics हैं वो by-lingual होंगे यानि कि notes आपको दोनों Hindi और English languages में provide करा दिया जाएगा। भले ही मैं discussion इसका हिंदी में करूँगा हिंदी language में लेकिन notes आपको दोनों languages में provide करा दिया जाएगा। So without further any delay, let's start the topic. जार्खन World Trade Center, notes available both in Hindi and English, आप screen पर अभी जो proposed pick है इसका वो देख रहे हैं। So चलिए, first point है, राजधानी राची में World Trade Center 4 एकर जमीन में बनेगा, कहां पर बनाने का प्रस्ताव है? उद्योग विभाग ने इसके लिए HGC स्थित Smart City परिशर में जमीन मांगी हैं। नगर विकास को इसका प्रस्ताव भेजा गया है। जमीन मिलते ही World Trade Center की स्थापना प्रकिरिया का मसौदा तयार कर लिया जाएगा। प्रस्तावित World Trade Center में अंतराष्ट्रे कारोबार से संबंधित सारी स्विधाओं का एक ही परिशर में मिलेंगी। यहां वेपार, विदेश वेपार, महा निदेशालय का छेत्र कार्यालय और भारतिय निर्यात परिशंग से जुड़े कार्यालय भी होंगे। थर्ड पॉइंट हैं, इसके अलावा आयात निर्यात यानिक इंपोर्ट एक्सपोर्ट से जुड़ी कमपनिया के लिए स्थान मुहया कराए जाएंगे। यहां करेंसी एक्सचेंज के लिए मनी ट्रांसफर तक किस विधाएं भी मिल सकती हैं। यह एक्चुली मिना इसे 2018 में प्रोपोस्ट किया गया था। क्यूंकि यह बिजनेस से रिलेटर है, एक पॉइंट आपको पता रहना चाहिए कि इस आप डूइंग बिजनेस 2020 में जहारखन का कौन सा अस्थान है। फोर्थ पॉइंट है, इसके अलावा एयर कारगो, शिप कंटेनर और निर्यात प्रबंधन की दूसरी सुईधाएं भी मिलेंगी। अब हम लोग इसके इंपोर्टेंस में देख रहे हैं कि अगर ये स्टैबलिस हो जाता है, तो जहारखन को किस-किस तरह से फायदा पहुँच सकता है। यहां अंतराष्ट्र कारोबार करने वाली कंपनियों को अपने उत्पादों के प्रदर्शन और उसके प्रचार प्रसार के लिए भी स्थान मिलेगा। एक ही छत के नीचे अंतराष्ट्र कारोबार से जुड़े आवेधनों की प्रक्रिया संपन की जा सकेगी। विश्व बजार की मांग, निट्वरकिंग, गुनवत्ता के मानक और तरीकों की जानकारी देने के लिए यहां सूचना केंद्र होगा यानि इन्फॉर्मेशन सेंटर का भी कंस्रक्शन इसमें किया जाएगा। तो बिजनेस से रिलेटेड जितने भी एस्पेक्ट से एरिया से सबको एक ही बिल्डिंग में कभर करने की कोशीज की जा रही है। और जारगंड में जैसे इसका कंस्रक्शन होता है, यह अपने तरह का एक पहला का कोई कंस्रक्शन होने जा रहा है। तो estimated cost कितना है इसका 9.8 करोड जो primary cost हम लों कहते हैं वो अभी इसके लिए 9.8 करोड का स्विक्रिती दिया गया है भारत सरकार ने World Trade Center के स्थापना के लिए 9.8 करोड की प्राथमिक राशी राज सरकार को दी है राज सरकार को अपनी ओर से बाकी राशी मिला कर इस पर्योजना की सुरुवात करनी है आगे केंदर सरकार की ओर से कुछ और सहयता मिल सकती है प्रोग्रेस देखा जाएगा प्रोग्रेस किस प्रकार से हो रहा है उसी पर depend करेगा केंदर सरकार कितना और कब सहायता करती है 2018 में ही भारत सरकार ने इसके लिए मंजूरी दे दी थी लेकिन दो साल बीर्ट चुके हैं अभी तक इस पर कोई काम नहीं किया किया अब हिमन्स्वरेन सरकार जब से आई है इस पर कुछ कारी किया जा रहा है मतलब इसके निर्मान कारी के प्रती योजना है उसका विस्तारी करन किया जा रहा है नेक्स्ट पॉइंट है जार्खन से निर्यात होने वाले उत्पाद मतलब बिजनेस point of view से अगर देखा जाए वेपार point of view से तो कौन-कौन से प्रमुक निर्यात हैं, एक्सपोर्ट से हैं पहला auto parts, software, bus, ship जो हम लोग बैंबू आर्टिफिक्ट्स कहते हैं इमली, tamarind, चीरोंदी, krisi products, forest उतपाद यानि forest products आगे क्या क्या संभावना है, यानि यह construction जब हो जाएगा तो क्या क्या improvement हो सकता है काजू, पत्थर, सिर्फ, तसर के कपड़े, लाह निर्मित वस्तुएं, भिंडी, कठल अब next है, कि निर्यात के लिए आगे और क्या करना होगा मतलब हम लोग जो business जारखन जो एक point तो खिसा गया ना, ease of business, doing business में तो इसको improve करने के क्या क्या steps लिया जा सकता है, ताकि जारखन का जो business environment है वो improve हो सके, पहला point है, राची airport के air cargo को पूरा अपयोग करना होगा अभी भी ये highly efficient नहीं है, यानि efficiency राची airport का यदि हम लोग cargo transportation की बात करें तो ये 100% अभी भी उपयोग नहीं किया जाता है दूसरा है, साहिब गंज में multi-model hub का संचालन जल्द से जल्द सुरू करना होगा 2019 में, 5 जनवरी 2019 को प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने यहाँ पर उठगाटन किया था sorry, 2020, 5 जनवरी 2020 को, अब देखे कब तक ये सुरुवात होता है ये भी थन्डे बस्टे में चला जाएगा third point है, और उडिशा के पारदीब बंदरगा तक सीधी connectivity विक्सित करनी होगी as compared to जारखन जो हमारा साहिब गंज का multi-model है पारदीब जो अडिशा में है वो काफी develop है तो अगर सीधी connectivity develop हो सकती है तो ये काफी अच्छा होगा business point of view से अब इसी points को आप English में भी देख सकते हैं तो notes आपको दोनों languages में provide करा दिया गया है ये English के सारे points है जितने भी points अभी हिंदी में discuss करें गये सारे points आपको यहां English में मिल जाएंगे ताकि दोनों medium students को इसमें असानी होगी notes बनाने के लिए ठीक तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें comments box में लिख के बताएं और अगर आप हमारे मेहनत को appreciate करते हैं तो do share this video with your friends and thanks for watching this video मिलते हैं जार्खन के अगले current affairs के साथ